Hi friends, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम श्वेता रॉय। मेरा आज का नेक्स्ट वीडियो है Hindi Vayakran से रिलेटेड अनेक shabdo ke liye ek shabd. सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि मेरे जितने भी वीडियो हैं सबसे पहले आप तक जाए और सबसे पहले आप देखें। तो चलिए आज हम hindi grammar में इसे इस, इसको लिए हैं तो पहले इसके बारे में जान लेते हैं। संक्षेप में किसी बात को कहते के लिए अनेक shabdo ke liye ek shabd की जानकारी अवश्य है। ऐसे शब्द कुछ शब्द हैं, जैसे इसका एग्जाम्पल हो गया, देखिए जैसे अनेक shabdo ke liye ek shabd के बारे में मैं बता रही हूँ। फर्स्ट है जो पहले पूर्व कभी ना हुआ हो, इसका हो गया आंसर क्या होगा, अद्भुत पूर्व। नेक्स्ट है जो पहले ना सुना हो, असतु अश्रुत पूर्व। आगे है चार भुजाओं वाला, तो इसे चार भुजाओं का वाला को बोलते हैं चतुर्भुज। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है दो पैरों वाला, दो पैरों वाला का अनेक अर्थ शब्द होता है द्विपद। नेक्स्ट है चार मुख वालों का चतुरान। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट है दस मुंह वाले दशानन कहा जाता है। नेक्स्ट सब कुछ जानने वाला को सर्वज्ञ कहा जाता है। और नेक्स्ट है हमारा थोड़ा ज्ञान रखने वाला को अल्पज्ञ कहा जाता है। नेक्स्ट है दो वेदों का ज्ञात मतलब द्विवेदी कहा जाता है। नेक्स्ट है चारों वेदों का जानने वाला चतुर्वेदी कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा है अगला, जिसने एक अक्षर भी ना पढ़ा हो अनिरा अनिर्क्षर कहा जाता है, मतलब इसको अगर Hindi में बोले तो अनपढ़ कहा जाता है। आगे है, आगे जो लिखना पढ़ना जानता हो साक्षर कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा उपकार को मानने वाला कृतज्ञ कहा जाता है। नेक्स्ट है किए हुए उपकार को ना मानने वाला कृतघ्न कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा जो मरे नहीं उसे अमर कहा जाता है। नेक्स्ट है नशा होने वाला नसारवा नसवर। नेक्स्ट जो भाई पहले जन्म हो अग्रज। और नेक्स्ट है जो पीछे उत्पन्न हुआ हो उसे अनुज कहा जाता है। नेक्स्ट है जो आंखों के सामने हो प्रत्यक्ष कहा जाता है।
नेक्स्ट, जो प्रत्यक्ष ना हो अप्रत्यक्ष परोक्ष कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा हो गया अगला, वह जो व्याकरण का अच्छा ज्ञात हो उसे क्या कहा जाएगा? तो इसका अनेक अर्थक होगा व्याकरण। नेक्स्ट है हमारा, वह जो विज्ञान का अच्छा ज्ञाता हो उसे क्या कहा जाएगा? तो वैज्ञानिक कहा जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, लंबे पेट वाले को क्या कहा जाता है? तो लंबोदर कहा जाता है। इसका Hindi निकाले तो गणेश कहा जाता है। और नेक्स्ट हमारा, जिसके हाथ पानी में वीणा हो, वीणा पानी कहा जाता है। इसको अगर अर्थ निकालेंगे तो सरस्वती जी को कहा जाता है। I hope कि आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे जितने भी वीडियो हैं सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो Telegram से ले लीजिएगा। Thank you so much मेरा वीडियो वॉच करने के लिए।